जी देखिए, बिल्कुल एक बड़ी खबर जो है वो राजधानी भोपाल से निकल करके सामने आ रही है, और जहां पर लगातार शराबबंदी अभियान को लेकर के बात करने वाली पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती अब सड़कों पर उतर कर विरोध प्रदर्शन करती देखी जा रही है। यदि हम बात करें तो राजधानी भोपाल में भेल स्थित एक शराब दुकान के बाहर जब पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती अपने समर्थकों के साथ विरोध प्रदर्शन कर रही थी, तभी उस दौरान उमा भारती ने अपने हाथों में पत्थर लेकर शराब दुकान पर दे मारा और इसी पूरे घटनाक्रम के बाद वहां पर हलचल की स्थिति भी पैदा हो गई, जिसके बाद उमा भारती के साथ जो समर्थक थे वो कहीं ना कहीं नारेबाजी करते वहां पर नजर आ रहे थे। तो कुल मिलाकर इस घटनाक्रम के बाद एक बार फिर से मध्य प्रदेश में सियासी हलचल तेज हो गई है, जहां पर लगातार शराबबंदी अभियान की बात करने वाली पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती अब सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन करती देखी जा रही है। चूंकि हाल ही में उमा भारती ने इस बात को लेकर के इस बात का आह्वान भी किया था कि वे अब सड़कों पर उतर करके जो शराब दुकान है उनके सामने खड़े होकर जो है अलग अलग तरीकों से विरोध प्रदर्शन करती आएंगी, लेकिन इस बात का अंदाजा किसी को नहीं था कि उमा भारती जो है अपने हाथों में पत्थर लेकर शराब दुकान पर दे मारेंगी और जिसके बाद पूरी हलचल जो है वो तेज हो जाएगी। तो कुल मिलाकर यदि यहाँ पर देखा जाए तो लगातार उमा भारती जिस तरह से शराबबंदी अभियान को लेकर के बात कहती नजर आ रही थी, लगातार शराबबंदी अभियान को लेकर के जिस तरह से वो सीएम शिवराज के संपर्क में थी, लगातार बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के संपर्क में थी, उसके बाद उमा भारती जिस तरह से अब सड़क पर उतरकर विरोध प्रदर्शन कर रही है और हाल ही में उन्होंने जो शराब दुकान पर पत्थर जो है मारा है, इसके बाद अब कहीं ना कहीं पूरा सियासी घटनाक्रम यहाँ पर तेज होता दिखाई देगा, जहां पर सरकार को इस बात को भी समझना होगा कि उमा भारती जब इस तरह से सड़क पर उतरकर प्रदर्शन करेंगी तो कहीं ना कहीं शराब ठेकेदारों में, शराब व्यापारियों में एक डर की स्थिति पैदा होगी, जिससे कहीं ना कहीं सरकार पर जो आर्थिक संकट है वो भी गहरा सकता है। तो कुल मिलाकर अब इस पूरे सियासी घटनाक्रम के बाद एक बार फिर से जो है हलचल तेज हो गई है, जहां पर अब ये सोचने वाली बात है और ये संभावना है कि आगे भी इसी तरह का उमा भारती का जो अभियान है ये यदि प्रदेश में चलता है तो इसकी स्थितियां का क्या होंगी। तो कहीं ना कहीं उमा भारती ने अपने अभियान से स्पष्ट कर दिया है कि वे अब यहाँ पर नहीं रुकेंगी और शराबबंदी अभियान को लेकर के जो उन्होंने ये पूरा विरोध प्रदर्शन का सिलसिला अब शुरू किया है, आगे भी वो इसी तरह के विरोध प्रदर्शन जो है प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में करती दिखाई देंगी। वहीं अब सरकार को समझना होगा कि आखिर किस तरह से उमा भारती जिस तरह से प्रदर्शन कर रही है उससे किस तरह से निपटा जाए, कैसे जो शराब के ठेकेदार हैं उनको सुरक्षा मुहैया कराई जाए। चूंकि यदि इस तरह का अभियान चलेगा तो इसके आने वाले समय में मध्य प्रदेश में क्या परिणाम होंगे वो भी सरकार को यहाँ पर देखने की जो है कोशिश करनी होगी। चूंकि यदि इस तरह के अभियान चलते हैं तो कहीं ना कहीं ये एक बड़ा सियासी घटनाक्रम जो है वो मध्य प्रदेश में होता दिखाई देगा। बहरहाल अब देखना होगा कि उमा भारती का जो अभियान शुरू हुआ है और जिस तरह से उन्होंने शराब दुकान पर पत्थर ने मारा है, क्या इसी तरह का अभियान वे आगे भी चलाती हैं और क्या इस अभियान ये अभियान जब आगे गति पकड़ेगा तो इससे सरकार को किस तरह के नुकसान जो है वो झेलने पड़ेंगे।